इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के लॉजिकल फंक्शन में if function, and function and or function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम if function के बारे में जानेंगे। तो जब हम एक्सेल में फार्मूला यूज़ करते हैं तब हम एक्सेल में कुछ कंडीशन टेस्ट करते हैं। उदाहरण के लिए अगर कोई स्टूडेंट 35 से ज़्यादा मार्क्स लेता है तो वह पास शो करता है। अगर कोई स्टूडेंट 35 से कम मार्क्स लेता है तो वह फेल शो करता है। तो इसको यहाँ पे हम करेंगे if condition के ज़रिए करेंगे। ये हमारे पास डेटा है, इसमें यहाँ पे नेम लिखे हैं, रो नंबर है और यहाँ पे मैथ सब्जेक्ट है ये। तो मैथ सब्जेक्ट में ये मार्क्स हैं ये सभी। यहाँ पे हम if function का यूज़ करेंगे कि जिनके मार्क्स यहाँ पे 35 से ज़्यादा है वो यहाँ पे हमें शो करे पास, और जिसके मार्क्स यहाँ पे 35 से कम है वो शो करे यहाँ पे फेल। तो इसको अब हम यहाँ पे if formula के द्वारा करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू साइन यूज़ करेंगे। यूज़ करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे इफ़, ये इफ़ लिखा, इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा इफ़, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये डबल क्लिक किया। इसके बाद आ गया यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट। तो लॉजिकल टेस्ट ये कंडीशन है, यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे। तो लॉजिकल टेस्ट किस पे करना है, यहाँ पे जिस सेल पे करना है, जैसे इस पे करना है तो इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे कि C three is greater than, यहाँ पे मार्क्स लिखेंगे। तो ये हमारी चॉइस पे डिपेंड करता है कि हम कितने मार्क्स वालों को यहाँ पे पास करेंगे। तो यहाँ पे हम जैसे सपोज करो 35 लिखेंगे, यहाँ पे 35 लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद ये लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे हो गया। इसके बाद आ गया यहाँ पे ये लिखा हुआ है वैल्यू इफ़ ट्रू। तो वैल्यू इफ़ ट्रू, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि हमने शो क्या करवाना है। तो यहाँ पे हम शो करवाएंगे पास। तो ये एक टेक्स्ट में लिखेंगे। तो टेक्स्ट में लिखना है तो इसको हम डबल कोट में लिखेंगे। तो यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट करेंगे, ये डबल कोट स्टार्ट किया, यहाँ पे लिखेंगे पास, पास लिखा। पास लिखने के बाद डबल कोट बंद करेंगे, ये डबल कोट बंद किया। बंद करने के बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे आगे दिया गया है वैल्यू इफ़ फॉल्स. तो ये सेकंड रिजल्ट है, ये पहला रिजल्ट था वैल्यू इफ़ ट्रू, ये पहला रिजल्ट था। अगला जो रिजल्ट है यहाँ पे वैल्यू इफ़ फॉल्स, तो ये सेकंड रिजल्ट है। तो सेकंड रिजल्ट में यहाँ पे हम शो करेंगे फेल, तो यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट करेंगे। ये डबल कोट स्टार्ट किया और यहाँ पे लिखा फेल, डबल कोट ये बंद करेंगे। बंद करने के बाद ये ब्रैकेट यहाँ पे ओपन है, इसको यहाँ पे बंद करेंगे। ये बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे पास लिखा हुआ आ गया। तो यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई थी कि जिसके मार्क्स यहाँ पे 35 से ग्रेटर देन है वो यहाँ पे पास शो हो और जिसके कम है वो यहाँ पे फेल शो हो। तो ये यहाँ पे पास आ गया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया तो जो यहाँ पे फेल होगा, ये देखो यहाँ पे 35 से नंबर कम जो है आशी के है यहाँ पे ये 20, तो ये यहाँ पे फेल शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे 25, ये 35 से कम नंबर है तो ये भी फेल शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे 32, ये भी यहाँ पे फेल है तो यहाँ पे तो यहाँ पे फेल शो कर रहा है। तो इस फार्मूला के द्वारा हम यहाँ पे ये शो करवा सकते हैं कि कौन सी वैल्यू यहाँ पे ट्रू है और कौन सी वैल्यू यहाँ पे फॉल्स है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो पास यहाँ पे लिखा हुआ है, जो जो यहाँ पे पास लिखा हुआ है वो किसी और कलर में आए और जो यहाँ पे फेल लिखा हुआ है वो किसी और कलर में आए, उसको करने के लिए इनको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाएंगे। होम टैब पे जाने के बाद यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे हाईलाइट्स सेल रूल्स यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट that contains यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे पास। जो पास है उसको किस कलर में करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे। सपोज करो जो पास है उनको ग्रीन कलर में शो करवाना चाहते हैं तो ग्रीन पे क्लिक करेंगे। ग्रीन पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो जो पास है वो यहाँ पे ग्रीन कलर में आ गए और जो यहाँ पे फेल है उनको भी हम यहाँ पे कलर देना चाहते हैं तो इनको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद हाईलाइट सेल रूल्स यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट that contains, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे फेल। फेल लिखा। लिखने के बाद अब कौन सा कलर इसको देना है, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। सपोज करो इसको येलो कलर यहाँ पे देना चाहते हैं, येलो पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये जो फेल है यहाँ पे येलो कलर में आ जाएंगे। सपोज करो यहाँ पे किसी के नंबर यहाँ पे हम चेंज करते हैं तो ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा। ये देखो जैसे यहाँ पे हमने 66 है, यहाँ पे हम नंबर चेंज करते हैं, जैसे 30 लिखा तो 30 नंबर वाला यहाँ पे फेल होगा तो ये कलर अपने आप ही यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये देखो 30 थर्टी लिखा। थर्टी लिखने के बाद यहाँ पे बार क्लिक करेंगे तो ये देखो ये जो कलर है ये अपने आप ही यहाँ पे चेंज हो गया। अगर हम यहाँ पे नंबर बढ़ाएंगे तो अगर हमने यहाँ पे थर्टी फाइव से ऊपर नंबर लिखे तो ये कलर यहाँ पे ग्रीन में चेंज हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे लिखा हमने सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव लिखने के बाद बार यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इसके बाद अगर हम ये if function को इंसर्ट Function के ज़रिए करना चाहते हैं तो इसको हम इंसर्ट Function के ज़रिए यहाँ पे करेंगे। इसकी क्लियर फॉर्मेटिंग करेंगे। यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे क्लियर और क्लियर ऑल यहाँ पे क्लिक किया, ये सारी फॉर्मेटिंग यहाँ से क्लियर हो जाएगी। इसके बाद होम टैब पे जाएंगे, यहाँ पे बॉर्डर लगाएंगे, ये बॉर्डर लगाया, इसके बाद इसको बोल्ड करेंगे और इसको यहाँ पे सेंटर में करेंगे। ये कर दिया। करने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू पे क्लिक करेंगे, ये इक्वल टू आ गया। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे IF. IF लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद इंसर्ट Function यहाँ पे जाएंगे। ये देखो इंसर्ट Function, इसके ज़रिए हम if function यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे फर्स्ट पे दिया हुआ है लॉजिकल टेस्ट, यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे। दूसरे पे दिया हुआ है वैल्यू IF true, तो यहाँ पे एक वैल्यू ट्रू है, एक वैल्यू नीचे दिया गया है वैल्यू IF false. तो यहाँ पे ट्रू यहाँ पे हम पास लिखेंगे और जहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है वैल्यू IF false तो यहाँ पे हम फेल लिखेंगे। तो यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे जिस पे करना है, जैसे इस पे करना है, यहाँ पे फोर्टी पे यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा सी थ्री। ये देखो ये सी कॉलम और थ्री रो सी थ्री आ गया। और यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे is greater than, यहाँ पे थर्टी फाइव किया। तो यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई C three is greater than thirty five, तो ये कंडीशन यहाँ पे सही है। तो ये देखो यहाँ पे आ गया ट्रू। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वैल्यू IF true, यहाँ पे हम लिखेंगे पास, ये पास लिखा। इसके बाद यहाँ पे वैल्यू IF false, यहाँ पे हम लिखेंगे फेल, ये फेल लिखा। फेल लिखने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे रिजल्ट आ गया पास। तो पास यहाँ पे हम ये नीचे इसको ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद तो ये देखो जिसके मार्क्स यहाँ पे थर्टी फाइव से ऊपर है वो यहाँ पे पास शो कर रहा है, और जिसके मार्क्स यहाँ पे थर्टी फाइव से कम है ये यहाँ पे फेल शो कर रहा है। ये देखो ये ट्वेंटी मार्क्स है, ये फेल शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ये फेल शो कर रहा है। इसके बाद ये देखो थर्टी टू है, ये फेल शो कर रहा है। तो इंसर्ट Function के ज़रिए भी हम यहाँ पे if function को कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम AND Function को करेंगे। तो AND Function को करने से पहले हम ये समझेंगे कि AND Function होता क्या है। AND Function का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें बहुत सी कंडीशन का टेस्ट करना पड़ता है और ये सुनिश्चित करना पड़ता है कि सभी कंडीशन ट्रू है, अगर सभी कंडीशन सही है तो ट्रू रिजल्ट देता है, अगर उसमें से कुछ कंडीशन सही नहीं है तो फॉल्स रिजल्ट देता है। तो यहाँ पे हम AND Function को समझेंगे। ये हमारे पास दो सब्जेक्ट है, ये इंग्लिश है, इसके मार्क्स है नीचे, ये मैथ सब्जेक्ट है, इसके मार्क्स है नीचे। यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे तो कंडीशन में अगर दोनों कंडीशन यहाँ पे सही हैं तो यहाँ पे ट्रू आएगा। अगर इन दोनों कंडीशनों में एक भी कंडीशन यहाँ पे फॉल्स है तो यहाँ पे फॉल्स आएगा। अगर दोनों कंडीशन यहाँ पे फॉल्स है तब भी यहाँ पे फॉल्स आएगा। तो इसको हम यहाँ पे समझेंगे। तो यहाँ पे हम AND Function का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम इक्वल टू से स्टार्ट करेंगे, इक्वल टू लिखा, इसके बाद IF लिखेंगे, IF लिखा, इसके बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद AND Function ये लिखेंगे, AND Function लिखा, इसके बाद यहाँ पे AND पे यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे वन, इसके बाद लॉजिकल टेस्ट टू। तो यहाँ पे हम ये कंडीशन लगाएंगे। तो एक तो इस सेल पे कंडीशन लगाने जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे ग्रेटर देन, और यहाँ पे मार्क्स भरेंगे हम थर्टी फाइव, ये थर्टी फाइव ये लिखने के बाद कोमा, कोमा के बाद यहाँ पे कोमा के बाद सेकंड को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ भी कंडीशन लगाएंगे ग्रेटर देन, और ग्रेटर देन लिखने के बाद यहाँ भी हमने थर्टी फाइव लिखा कि जिनके मार्क्स थर्टी फाइव से ग्रेटर देन है, ये हमने यहाँ पे कंडीशन लगाई। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे। तो टेक्स्ट को यहाँ पे डबल कोड में लिखा जाता है, ये डबल कोड स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे पास, ये पास लिखा, डबल कोड को बंद करेंगे, फिर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद डबल कोड को स्टार्ट करेंगे, फिर यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे, तो टेक्स्ट को डबल कोड में लिखा जाता है, यहाँ पे फेल लिखेंगे, ये फेल लिखा, इसके बाद डबल कोड को बंद करेंगे और ये जो ब्रैकेट यहाँ पे ओपन है इसको यहाँ पे बंद करेंगे, ये बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, तो ये देखो इंग्लिश सब्जेक्ट इसमें अट्ठासी थे और यहाँ पे मैथ सब्जेक्ट इसमें पचासी थे। तो यहाँ पे ये पास शो कर रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई हुई है कि जिसके मार्क्स पैंतीस से ग्रेटर देन है वो पास शो करे और जिसके पैंतीस से कम है वो यहाँ पे फेल शो करे।
तो ये कंडीशन दोनों सही होनी चाहिए। अगर इसमें से एक भी कंडीशन यहाँ पे गलत होगी तो वहाँ पे ये फॉल्स शो करेगा। तो इसको देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये देखो इसको ड्रैग करेंगे नीचे और इसको यहाँ पे छोड़ेंगे। तो ये देखो यहाँ पे ये फेल शो कर रहा है। तो यहाँ पे एक कंडीशन यहाँ पे गलत है, ये देखो यहाँ पे ये ट्वेंटी मार्क्स है। ये एक तो यहाँ पे सही है, इसमें नाइन्टी एट मार्क्स है, लेकिन जो एक है इंग्लिश सब्जेक्ट इसमें ट्वेंटी मार्क्स है, तो ये यहाँ पे फेल शो कर रहा है। इसके बाद आगे फेल, यहाँ पे ये देखो दोनों में पास है तो ये पास शो कर रहा है। तो इसके बाद फेल ये शो कर रहा है, ये देखो यहाँ पे थर्टी मार्क्स है। इसके बाद ये नीचे फेल शो कर रहा है क्योंकि यहाँ पे थर्टी टू मार्क्स है। अगर सपोज करो यहाँ भी थर्टी मार्क्स होते तब भी ये फेल शो करना था। ये थर्टी हमने यहाँ पे लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक किया तो तब भी यहाँ पे फेल शो कर रहा है। तो AND Function में क्या होता है, AND Function में दोनों कंडीशन सही होनी चाहिए तभी यहाँ पे ट्रू रिजल्ट, ट्रू का मतलब यहाँ पे पास शो करेगा। अगर यहाँ पे दोनों फॉल्स है या दोनों में से एक फॉल्स है तो ये यहाँ पे फॉल्स शो करेगा या फेल शो करेगा। अगली शीट पे क्लिक करेंगे, और वाली शीट पे यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे और Function को करेंगे तो पहले और Function को समझते हैं कि इसमें क्या होता है। और Function में अगर बहुत सी कंडीशनों में एक भी कंडीशन अगर सही हो जाती है तो वो यहाँ पे ट्रू शो करेगा। ट्रू का मतलब यहाँ पे पास शो करेगा। अगर यहाँ पे सभी कंडीशन यहाँ पे फॉल्स होती है तो यहाँ पे ये फॉल्स शो करेगा, इसका मतलब यहाँ पे फेल शो करेगा। तो यहाँ पे हम ये करेंगे। तो इसको करने के लिए यहाँ पे इक्वल टू से स्टार्ट करेंगे, इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे IF, यहाँ पे IF पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे और लिखेंगे, और इसके बाद यहाँ पे और पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देखो और, और इसके बाद यहाँ पे लॉजिकल वन, इसके बाद लॉजिकल टू। तो यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे, जैसे ये फर्स्ट यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे कंडीशन लगानी है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ग्रेटर देन थर्टी फाइव, ये हमने यहाँ पे कंडीशन लगाई। इसके बाद कोमा, कोमा लिखने के बाद यहाँ पे सेकंड पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे ग्रेटर देन, ग्रेटर देन लिखने के बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई थर्टी फाइव, थर्टी फाइव लिखने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। इसके बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे। तो टेक्स्ट को हमेशा डबल कोट में लिखा जाता है, तो डबल कोट स्टार्ट करेंगे। ये डबल कोट स्टार्ट किया, इसके बाद यहाँ पे लिखा पास, ये पास लिखा। इसके बाद डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद फिर टेक्स्ट लिखेंगे, तो टेक्स्ट को डबल कोट में लिखेंगे, डबल कोट स्टार्ट किया। इसके बाद यहाँ पे फेल लिखेंगे, ये फेल लिखा, फेल लिखने के बाद डबल कोट को बंद किया। इसके बाद ये ब्रैकेट यहाँ पे ओपन है, इसको बंद करेंगे तो ये ब्रैकेट बंद की। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा पास। इसमें से दोनों कंडीशन यहाँ पे सही है तो रिजल्ट यहाँ पे पास शो कर रहा है। अब अगली को हम देखेंगे, ये जो अगले हैं मार्क्स, इनको हम यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद ये देखो यहाँ पे एक फेल यहाँ पे ये शो कर रहा है। तो यहाँ पे ये देखो ये दोनों यहाँ पे सब्जेक्ट में फेल है, इंग्लिश में भी फेल है और यहाँ पे देखो ये केमिस्ट्री में भी फेल है। तो ये यहाँ पे फेल शो कर रहा है। और ये अगला ये भी दोनों सब्जेक्ट में फेल है तो ये यहाँ पे फेल शो कर रहा है। ये ऊपर सबसे पहले ये दोनों सब्जेक्ट में पास है तो ये पास शो कर रहा है। ये भी सभी में पास है तो ये पास शो कर रहा है। तो अगर सपोज करो ये दोनों में फेल है, एक सब्जेक्ट में यहाँ पे पास हो जाता है, तो यहाँ पे हमने पास के लिए 35 की कंडीशन लगाई हुई है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 40, ये 40 लिखा। 40 लिखने के बाद यहाँ पे ये एक सब्जेक्ट में पास हो गया है, तो यहाँ पे और कंडीशन है, तो और Function में क्या होता है, एक में भी अगर पास हो जाता है तो वो यहाँ पे ट्रू शो करेगा। ट्रू का मतलब यहाँ पे पास शो करेगा। तो ये एक में पास हो गया है, एक में फेल है। तो जब हम यहाँ पे बार यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फेल की जगह यहाँ पे पास हो जाएगा। ये देखो बार यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे पास हो गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे और Function का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने if function के बारे में, AND Function के बारे में और और लॉजिकल Function के बारे में सीखा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।